हेलो दुस्तों स्वागत है आप सभी का अच किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जैसे ही आप अपना स्नेपचेट उपन करते हैं और यहां पर आप कैमेरे पे जाते हैं हेलो दुस्तों स्वागत है आप सभी का अच किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैसे आप Snapchat को ऊपन करते हैं तो यहां पर आपको इस तरह का दिखाई देता है जिसे कि आप देख सकते हैं तो यहां पर इस तरह का आपको एक notification दिखता है तो यह प्रब्लम आपको क्यों आ रहा है और इस प्रब्लम को आप कैसे सही कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को आप पूरा चरू देखिएगा तो देखिए सबसे पहले है कि अगर आपने Snapchat को अभी अभी ओपन किया या डाउनलोड किया है तब आ सकता है या तो आपने कुछ Snapchat की सेटिंग में कुछ आपने घड़ बड़ी की होगी तब आपको इस तरह का आएगा तो इसको स्वाल करने के लिए आपको सबसे करना है ब आपको ऊसपर क्लिक करना है तो यहां पर आप इस पेज पर आ जाएंगे अगर आपको इस तरह से अपके mobile में नहीं आता तो आप क्या कर सकते हैं शबसे पहले आप जाइए अपने mobile का जो setting है उस पर जाईए setting पर जाने के बाद यहाँ पर आपको जना है यहाँ पर आपको एक option मिलेगा apps का तो आपको apps वाले option पर क्लिक करना है उसके बाद app management हो सकता है आपकी mobile में app manager हो तो आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको mobile में जितने भी अप्लिकेशन है सारे अप्लिकेशन यहाँ पर आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्नेपचेट को यहाँ पर सर्च करना है यहाँ पर अगर यहाँ पर आपको स्नेपचेट मिल जाता है तो आप ठीक है यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको स् क्लिक करना है उसके बाद तो आपको स्नेफचेट इसको उपन करना है तो आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा अगर इसके बाद भी नहीं हो दा तो आप अपने स्नेफचेट ब्ले में स्टोर से अपडेट कीजिए उसके बाद आप 100% हो जाएगा तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें